जय हिंद दोस्तों, Economics क्लास में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम फिर से बात करने वाले हैं पूर्ति की लोच पर। इससे पहले भी हम दो क्लास ले चुके हैं पूर्ति की लोच के संबंध में, और पहली क्लास में हमने ये समझ लिया था कि पूर्ति की लोच होती क्या है और इसे किन किन विधियों के द्वारा हम ज्ञात कर सकते हैं। उसके बाद हमने फिर अनुपातिक रीति और प्रतिशत रीति, दोनों एक ही रीति है, उनको समझा। उसके बाद हमने फिर बिंदु रीति पर चर्चा की थी। बिंदु रीति के अंतर्गत हमने समझा था कि हम जो पूर्ति वक्र होता है उस पर कहीं पर भी एक पॉइंट करते हैं, एक बिंदु बनाते हैं, बिंदु से स्पर्श करते हुए एक स्पर्श रेखा बनाते हैं और उसी बिंदु से एक लंब खींचते हैं। उसके बाद जो हम फॉर्मूला बनाते हैं उस पर भी हमने चर्चा की थी और उसके द्वारा हम पूर्ति की लोच ज्ञात कर सकते हैं। अब ज्यामिति विधि और बिंदु रीति दोनों एक ही है, बस अंतर ये है कि इसमें हम एक मान्यता लेके चलते हैं। वो मान्यता ये है कि जो पूर्ति वक्र बनाते हैं हम, वो एक सीधा वक्र बनाते हैं, और बिंदु रीति के अंतर्गत हम जैसा पूर्ति वक्र अभी तक पढ़ते आ रहे हैं वैसा ही बनाकर उसको ज्ञात कर सकते हैं। तो आइए इस पर और चर्चा कर लेते हैं। दोनों एक ही रीति है, वैसे इसमें अलग-अलग करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ज्यामिति विधि या फिर बिंदु रीति विधि दोनों एक ही है। चलिए समझते हैं। इस विधि के अनुसार पूर्ति की लोच पूर्ति वक्र की स्थितियों पर निर्भर है। तो जो हम पांच स्थितियां देखने वाले हैं ये कोई अलग से विधियां नहीं हैं, केवल क्या है, जो पूर्ति की लोच है उसकी विभिन्न स्थितियां हैं, या फिर ये कहें कि जो पांच स्थितियों की हम कल्पना करते हैं वह स्थितियां हम ज्यामिति विधि के द्वारा देखते हैं। तो आइए समझते हैं उन पांचों स्थितियों को। महत्वपूर्ण बातें यही हैं, क्या है, इस विधि के अनुसार पूर्ति की लोच पूर्ति वक्र की स्थितियों पर निर्भर है, पहली पहली बात। दूसरी बात, यह मान्यता लेते हुए कि पूर्ति वक्र एक सीधी रेखा है। तीसरी बात, इस विधि से हम पूर्ति की लोच की पांच स्थितियों की कल्पना कर सकते हैं। तो आज इन पांच स्थितियों पर ही हम बात करने वाले हैं। कॉन्सेप्ट कल की क्लास में जो हमने आपको बताया था कि इसमें ग्राफ हमें सीधा मान के चलना है, सीधा मतलब कि एक सीधी रेखा है, यही मेन कॉन्सेप्ट है। इसको ध्यान में रख लिया तो हम आराम से पांचों स्थितियों को समझ सकते हैं। पहली स्थिति है पूर्णता लोचदार पूर्ति। अब इसमें देखिए, वह स्थिति जहां पर उत्पादक वर्तमान कीमतों पर भी पहले से अधिक पूर्ति करता है। कीमतों में कोई परिवर्तन हो या बहुत मामूली परिवर्तन हो, और जो उत्पादक है वह पूर्ति की मात्रा बाजार में बहुत अधिक बढ़ा देता हो, तो ऐसी स्थिति को हम कहते हैं पूर्णता लोचदार पूर्ति। अब इसका ग्राफ किस प्रकार से निकल के आएगा, देख-, देखिए इनका कॉन्सेप्ट बड़ा सरल है। यदि हमें जो उत्पादक है उसका पॉइंट ऑफ व्यू अच्छे से समझ में आता है और अच्छे से हमने समझ लिया है तो आसानी से हम इन पांचों स्थितियों को समझ सकते हैं। और कीमत का कॉन्सेप्ट, पूर्ति का कॉन्सेप्ट क्या है वो अच्छे से हमें आता है, तो ये पांचों स्थितियां हमारे लिए कुछ नहीं है। आप एक बार इन्हें पढ़ लेंगे आपको समझ में आ जाएंगी। देखिए पहली जो स्थिति है जैसे कि पूर्णता लोचदार स्थिति। अब इसमें हमने क्या समझ लिया, वह स्थिति जहां पर उत्पादक वर्तमान कीमतों पर भी अधिक मात्रा में पूर्ति कर देता है, मतलब, मतलब कि कीमतें जो हैं वह स्थिर हैं। अब देखिए ग्राफ किस प्रकार से बनाएंगे, कीमतें स्थिर मान के चलना है। अब इस साइड हम कीमत दिखा रहे हैं किस पर, वाई एक्सिस पर, ये वाई एक्सिस होती है और यहाँ पर होती है एक्स एक्सिस। इस पर हम पूर्ति को प्रदर्शित करते हैं हमेशा। कीमत कैसी रखनी है, स्थिर रखनी है। मान के चलिए कीमत हमारी ये स्थिर है, इसको हम कर देते हैं P, यहाँ भी P कर दीजिए ताकि आपको याद रहे। अब मान लेते हैं यहाँ पर कोई जो उत्पादक है वह इतनी मात्रा की पूर्ति करता है। मान के चलिए कीमत सौ रुपये है, सौ रुपये पर कितनी क्यू सौ इकाइयों की बाजार में पूर्ति कर रहा है। दोनों सेम ले लीजिए, हम पांचों कॉन्सेप्ट इसी से समझ लेंगे। अब कीमतों में कोई परिवर्तन नहीं रहता है, कीमत मान के चलिए सौ ही है और सौ ही कीमत पर जो उत्पादक है वह पूर्ति बढ़ा देता है, पचास इकाइयां और कर देता है, डेढ़ सौ इकाइयों की पूर्ति करने लगा तो ये क्या क्यू टू हो गया। अब यहाँ से यहाँ जो वृद्धि हुई है ये जो है ये क्या दिखाती है, पूर्णता लोचदार पूर्ति। कीमत यहाँ पर स्थिर है, केवल पूर्ति में परिवर्तन कर दिया, उत्पादक ने वर्तमान कीमतों पर ही अधिक पूर्ति कर दी है, उसी को बोलते हैं पूर्णता लोचदार पूर्ति। दूसरा कॉन्सेप्ट समझें, ये तो पहली स्थिति हुई। दूसरी स्थिति है पूर्णता बेलोचदार पूर्ति। बेलोचदार, अब इसमें हमने समझ लिया पूर्णता लोचदार और दूसरा कॉन्सेप्ट है पूर्णता बेलोचदार। दूसरी जो स्थिति है इसके बिल्कुल अपोजिट है। अब अपोजिट है मतलब कि इसमें हमने कीमत को स्थिर रख दिया था, अगली वाली स्थिति में पूर्ति को स्थिर रख दो। क्या करना है, वह स्थिति जहां कीमतों में परिवर्तन होता है परंतु पूर्ति में परिवर्तन नहीं होता। इस स्थिति में उत्पादक क्या करता है, अपनी जो पूर्ति करने की मात्रा है, पूर्ति की मात्रा, उसमें कोई परिवर्तन नहीं करता, भले ही कीमत बढ़ जाए। तो ग्राफ किस प्रकार से बनेगा, ये कीमत हुई, यहां पर पूर्ति एक्स और वाई। अब पूर्ति तो हमें कैसी रखनी है, स्थिर रखनी है, यानी 100 इकाइयां यदि बाजार में बेच रहा है तो 100 इकाइयां ही भेजेगा, वह 101 नहीं करेगा और ना ही 99 करेगा। अब क्या करना है, कीमत चाहे आप यहाँ पर जैसे 100 दे रहे हो तो 100 दो, या फिर यहाँ से बढ़ाकर 110 दे रहे हो तो 110 दो, कोई मतलब नहीं है। किस किसका मतलब है, केवल जो उत्पादक है वह अपनी 100 इकाइयां भेज रहा है तो 100 ही इकाइयां भेजेगा। आप 110 रुपया दो, 105 रुपया दो, हम तो 100 इकाइयां देंगे, लेना हो तो लो, नहीं तो मत लो, बस इसको ध्यान रख लो। दोनों का ग्राफ देख लो, ये दो स्थितियां कंप्लीट हो गई। अब बची हैं तीन। इसी प्रकार तीनों का हमें उदाहरण ले लेना है, 100 रुपए और 100 इकाइयों का।
अगली क्या है? लोचदार या फिर इकाई के बराबर लोचदार पूर्ति। इकाई के बराबर, इसमें क्या होता है, वह अवस्था जब किसी वस्तु की पूर्ति में जो परिवर्तन होता है वह कीमत में हुए परिवर्तन के अनुपात में हो। मतलब कैसा, जैसे कि सौ रुपये हमारी कीमत है और सौ इकाइयों का वह क्या कर रहा है, पूर्ति कर रहा है। अब इसमें देखिए, मान के चलिए कीमत एक सौ दस रुपये हो जाती है तो वृद्धि कितनी हुई, दस प्रतिशत की। उत्पादक भी सोचता है कि चलो दस परसेंट कीमत बढ़ गई है, मैं भी क्या करता हूँ, दस परसेंट क्या कर देता हूँ, पूर्ति बढ़ा देता हूँ। एक सौ दस इकाइयाँ वह बाजार में भेजने लगा। सौ रुपये कीमत थी, सौ इकाइयाँ भेज रहा था, एक सौ दस कीमत हुई, एक सौ दस इकाइयाँ भेजने लगा। तो ये क्या है, इकाई के बराबर। जितनी कीमत में परिवर्तन हुआ उतनी ही उत्पादक ने पूर्ति में परिवर्तन कर दिया। तो इसका ग्राफ किस प्रकार से बनेगा, इसको देख लीजिए। अब मान लीजिए कीमत यहाँ पर ये है और यहाँ से बढ़ाकर इस प्रकार से ये कर देता है। जैसे ये कीमत मान के चलिए यहाँ पर दस प्रतिशत की वृद्धि हुई तो यहाँ पर भी ये सीधा कर लीजिए आप, यहाँ पर भी कितनी हुई, दस प्रतिशत की वृद्धि कर देता है। यहाँ जो वृद्धि हुई है और यहाँ जो वृद्धि हुई है दोनों बराबर है। तो इस प्रकार से जो ग्राफ निकल के आएगा ये क्या होगा, इकाई के बराबर लोचदार पूर्ति का। अब चलिए इकाई से अधिक लोचदार या अत्यधिक लोचदार पूर्ति, इसमें क्या होगा, कीमतों की तुलना में पूर्ति की मात्रा में अधिक परिवर्तन। कीमतों मान लीजिए पांच रुपए की वृद्धि हुई और जी जो उत्पादक है वह पूर्ति की मात्रा बहुत अधिक बढ़ा देता है। इसमें ग्राफ देखें, उदाहरण समझ लें पहले। अब जैसे सौ रुपए कीमत है, कीमत में मान के चलिए पाँच प्रतिशत की वृद्धि हो जाती है, एक सौ पाँच कीमत हो जाती है। एक सौ पाँच कीमत पर जो पहले सौ रुपए कीमत पर सौ इकाइयां भेज रहा था, अब वह एक सौ पाँच पर मान लीजिए एक सौ बीस इकाइयों की पूर्ति कर रहा है बाजार में। तो यहाँ पर कीमत से ज़्यादा वृद्धि किस में हुई है, पूर्ति की मात्रा में। तो यहाँ पर कॉन्सेप्ट क्या लग रहा है, इकाई से अधिक लोचदार या फिर अत्यधिक लोचदार पूर्ति। ठीक है, तो इसका ग्राफ किस प्रकार से बनेगा, अब मान के चलिए यहाँ से ये करते हैं हम, कीमत में परिवर्तन होता है दस प्रतिशत का और पूर्ति में परिवर्तन हो जाता है ज़्यादा। तो ग्राफ जो बनेगा वह इस प्रकार से बनेगा। ये हो गया एस एस वक्र। यहाँ पर पूर्ति कीमत कर लेते हैं हम, कीमत में यहाँ पाँच प्रतिशत की वृद्धि हुई है ये, और पूर्ति में यहाँ थोड़ी सी ज़्यादा वृद्धि हुई है, बीस प्रतिशत की वृद्धि। तो यहाँ पर पूर्ति ज़्यादा बढ़ गई है, इस साइड पूर्ति कर रहे हैं हम और इस तरफ कीमत। तो ग्राफ निकल के आएगा वह इस प्रकार से निकल के आएगा। इसमें क्या किया है, सौ रुपए कीमत पर सौ सौ इकाइयां भेज रहा था, एक सौ पाँच रुपए कीमत हुई तो एक सौ बीस इकाइयां भेजी है, मतलब कीमत की तुलना में पूर्ति अधिक वृद्धि हुई, यानी कीमत की तुलना में पूर्ति की मात्रा में अधिक वृद्धि की है तो वो हो गई है इकाई से अधिक लोचदार पूर्ति। ठीक है, सीधा सा कॉन्सेप्ट है। इसके बाद देखिए इकाई से कम लोचदार पूर्ति। अब एक बात आप मुझे बताइए, यहां से यहां तक हमने समझ लिया, इकाई से कम लोचदार पूर्ति क्या होगी। कीमत और पूर्ति का ही कॉन्सेप्ट ले रहे हैं तो कीमत के आधार पर ही हम डिसाइड कर रहे हैं कि इकाई के बराबर है, इकाई से अधिक है। इकाई से अधिक जो समझा उसी को इकाई से कम कर लीजिए। अब आपके लिए होमवर्क है कि इकाई से कम लोचदार पूर्ति क्या होती है, इसको आप स्वयं कीजिए, पहले बुक से पढ़िए, उसके बाद समझिए और अच्छे से उसके नोट्स बनाइए। ठीक है, ये मैं नहीं बताऊंगा आपको, ये होमवर्क है। चलिए, तो आज की क्लास के लिए इतना काफ़ी है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।